Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number ten. A rectangular sheet of paper 44 centimeter by 20 centimeter is rolled along its length to form a cylinder. Find the volume of the cylinder so formed. तो क्या बोल रहा है, कह रहा है कि एक rectangular sheet of paper है, तो ये आपका दे दिया है sheet of paper, ठीक है, और इस sheet of paper को, ये sheet of paper जो है rectangular shape का है, इसको जो है मोड़ करके, मतलब कि फोल्ड करके, या कह सकते हैं कि रोल करके, रोल करना है। रोल करने का मतलब कि इसी को हम लोग को ऐसे फोल्ड करना है एक्चुअली, किसके along, along its length to form a cylinder, मतलब इसके, इसको जो है इसके लेंथ के अलोंग फोल्ड करना है। तो लेंथ कितना है, 44 सेंटीमीटर, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर, ये आपका है 44 सेंटीमीटर, ये वाली लेंथ, और इसी लेंथ के अलोंग फोल्ड करना है। फोल्ड करने का मतलब क्या, यहाँ से ऐसे, मतलब इस, इस वर्टेक्स को इस वर्टेक्स से मिला देंगे और इस वर्टेक्स को इस वर्टेक्स से मिला देंगे, फोल्ड, फोल्ड करके, ठीक है। जब फोल्ड में मिलाएंगे तो क्या होगा, ऐसा cylinder बन जाएगा, है कि नहीं। तो इसका जो ब्रेथ दिया हुआ कितना दिया है, 20 सेंटीमीटर, लिख लेंगे ये 20 सेंटीमीटर। अब ध्यान दीजिएगा, यदि मैं इस sheet of paper को, rectangular sheet of paper को यदि फोल्ड करके इस वर्टेक्स को इस वर्टेक्स से मिला दूं और इस वर्टेक्स को इस वर्टेक्स से ज्वाइन कर दूं, तो क्या होगा, एक सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल सॉलिड जनरेट हो जाएगा। और ये जो cylinder है इसका जो हाइट होगा, ये जो हाइट होगी वो इतना ही होगा, 20 सेंटीमीटर। मतलब कि जितना इस rectangular sheet of paper का ब्रेथ होगा उतना ही होगा इस cylinder का हाइट, ठीक है। ये हमें पता चल गई, ओके ठीक है। तो ये हाइट मिल गया हमें आसानी से। अब यहाँ पर जो रेडियस है वो कितना होगा, क्योंकि जब तक आप रेडियस नहीं फाइंड करेंगे इस cylinder का तब तक आप जो है इसका Volume नहीं फाइंड कर सकते, क्योंकि फाइंड Volume तो फाइंड करना है, तो इसका रेडियस कैसे फाइंड करेंगे। अब ध्यान दीजिए, इसको रोल किया जा रहा है along length, along its length. तो जब इसको रोल किया जाएगा तो क्या होगा, ये जो वर्टेक्स है वो इस वर्टेक्स से मैच कर जाएगा। तो जब इसको हम इससे मिला देंगे और इसको भी इससे मिला देंगे तो ऐसा बन जाएगा ये। और ऐसा बनने के बाद हमें क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पर ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है, ये, ये पूरा जो लेंथ है वो फोल्ड हो चुका है, मतलब कि ये जो लेंथ है वो ऐसे फोल्ड होकर के ऐसा बन चुका है, ठीक है। मतलब कि ये जो इस cylinder का जो सर्कुलर जो रीजन है उसका जो पेरीमीटर है या फिर सरकमफ्रेंस है वह उसका लेंथ उतना ही होगा जितना इस sheet of paper का दिया हुआ है क्या लेंथ। मतलब कि ये जो sheet of paper का जो लेंथ दिया हुआ है वही होगा यहाँ पे 44 centimetre circumference of the base. मतलब कि ये भी, ये भी क्या होगा, देखिए यहाँ से लेकर के और ये जो लंबाई होगी चारों तरफ की यहाँ तक, ठीक है, ये, ये जो लंबाई होगी वो होगी कितना, 44 सेंटीमीटर। मतलब कि length of the rectangular sheet of paper जितना होगा उतना ही सरकमफ्रेंस होगा cylinder के बेस का, ओके, जो इस तरह से रोल करने पे जो बना हुआ है।
इसका मतलब कि हमें मिल गया ये 44 सेंटीमीटर जो है 2 पाई आर के बराबर है। तो हम यहाँ पर सॉल्यूशन में कर लेंगे आसानी से यहाँ पर कि since, since, uh, circumference, circumference of the base of the cylinder, cylinder is equal to length of the sheet of paper, okay, length of the rectangular sheet of paper, rectangular sheet of paper. तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, length 44 centimetre, so it implies क्या हो जाएगा, सर्कमफ्रेंस कितना होता है, ये होता है 2 पाई आर के। ये जो फॉर्मूला बन गया ना एक तरह से, तो यहाँ पर एक रिलेशन बन गया, मतलब इक्वेशन बन गया। यहाँ से आप आर निकाल सकते हैं, तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, 44 में यदि डिवाइड कर देंगे 2 पाई से, तो इतना आ गया क्या, सेंटीमीटर रेडियस। हमारा रेडियस फाइंड हो गया। अब यहाँ पर निकाल लेंगे हम हाइट, तो हाइट कितना होगा, ब्रेथ के बराबर होगा। तो here height is, height of the cylinder is equal to breadth, breadth of the sheet of paper, rectangular sheet of paper. तो rectangular sheet of paper का जो ब्रेथ है वो कितना है, ये आपका है 20 सेंटीमीटर। तो हाइट हो गई आपकी स्मॉल एच इक्वल टू हो गया 20 सेंटीमीटर। तो अब यहाँ पर हम फाइंड कर सकते हैं Volume ऑफ द Cylinder, क्योंकि हमें रेडियस और हाइट जो है मिल चुकी है। तो so Volume of the Cylinder equal to क्या हो जाएगा, pi r square h, means area of the base into height. तो यहाँ पर पाई की वैल्यू ऐसे रखिए, आर की वैल्यू कितना है यहाँ पे 44 अपॉन टू पाई है, तो ये हो जाएगा 44 अपॉन टू पाई का क्या करना है, स्क्वायर करना है, ठीक है, इंटू एच, एच कितना है 20।
अब यहाँ पर एक्सपेंड कर दीजिए तो ये हो जाएगा forty four upon two pi multiplied by forty four upon two pi into twenty. अब यहाँ देखिए पाई से एक पाई कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए टू टू जा फोर और ये फोर जो आएगा यहाँ से कट जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ठीक है, फाइव आ गया। मतलब कि अब यहाँ पर क्या बचेगा, पाई बचेगा नीचे, means forty four into forty four into five upon pi बचेगा। Pi means twenty two by seven, तो बाई सेवन लिखने के बजाय हम ऊपर सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, बात समझ में आ रही है ना। नीचे अपान सेवन लिखते, यहाँ पर अपान अपान सेवन लिखते, इसी को हम ऊपर जाकर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमने डायरेक्टली कर दिया यहाँ पर, तो कंफ्यूज मत होइएगा। ओके, अब इतना हो गया। अब यहाँ से देखिए ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर, अब ये टू से मल्टीप्लाई कर लीजिए फोर्टी फोर में तो एटी एट हो जाएगा, या फिर इस फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए इस टू में तो टेन हो जाएगा और फोर फोर जीरो हो जाएगा ये, और इंटू सेवन, ये सेवन बचा हुआ है, सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा सेवन जीरो जा जीरो और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट का eight two carry over and seven four जा twenty eight and two thirty, मतलब मिल जाएगा three thousand eighty centimetre cube. This is the required volume of the cylinder. Okay, thank you so much for watching. यदि कोई भी डाउट यहाँ पर है तो आप पूछ सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ बता दिया है कि रोल करने का मतलब और रोटेट करने का मतलब क्या होता है। देखिए रोटेट करने का मतलब कुछ यहाँ पे कुछ और होगा। यदि रोटेट करेंगे ना तो ये जो सीट ऑफ पेपर बना हुआ है, जैसे यहाँ पे बताऊँ मैं आपको, यदि रोटेट करने की बात पूछेगा तो ये जो सीट ऑफ पेपर है रोटेट होगा तो ये पूरा ऐसे रोटेट होगा, ठीक है, मतलब कि पूरा ऐसे इतना बड़ा लेंथ बन जाएगा इसका, और इतना यहाँ से इसका ऐसे करके बनेगा ये, यदि रोटेट करेगा तो। लेकिन यहाँ रोटेट नहीं पूछ रहा है, रोटेट करेगा तो इतना बड़ा Cylinder बन जाएगा, ठीक है, जिसका रेडियस होगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक, मतलब जो लेंथ होगी वही होगा रेडियस। लेकिन यहाँ बोल रहा है क्या, फोल्ड करने की बात कर रहा है, मतलब रोल करने की बात। तो रोलिंग का मतलब कुछ और होता है, रोल मतलब कि इस वर्टेक्स को इस वर्टेक्स से मिला देंगे रोल करते हुए। आप जैसे पेपर फोल्ड करते हैं ना, वैसे ही फोल्ड करना है, लेकिन ज़्यादा फोल्ड नहीं करना, कई बार इसको अंदर से बेंड नहीं करना, बल्कि ये इतना ही फोल्ड करना है जिससे कि ये जो वर्टेक्स है वो इस वर्टेक्स से आकर मैच कर जाए और ये वर्टेक्स है इस वर्टेक्स से आकर मिल जाए। ओके, बस उतना ही करना है। तब आपका जो Cylinder बनेगा उस Cylinder का जो Volume और Volume निकालना है actually. Thank you so much for watching. मैंने सब कुछ बता दिया है तो आप इसको देख सकते हैं। बाय।